Please take a moment to subscribe by pressing the bell icon on the YouTube app to never miss another update from Bali to Box. Greek god Ritik Roshan अपने आने वाली बायोपिक Super 30 को ले कर काफी मेहनत कर रहे हैं. ये फिल्म पतना बेस्ट मैथेमेटिशन आनंद कुमार और उनकी Super 30 प्रोग्राम पर आधारत है. अब जब से हमने इस वेंचुर के बारे में सुना है, हम सब इस फिल्म के बारे में जानने के लिए काफी पेताव हो रहे हैं. साथ ही ये भी सोच रहे हैं कि इतने मैचो और हैंसम Ritik एक कॉमन गीक के रोल को कैसे निभापाएंगे? पिछले साद मेकर्स ने टीचर्स डे पर फिल्म से Ritik का फर्स लुक भी अनवेल किया था, जहां हमने Ritik को बड़ी हुई डाडी के साथ देखा. इस इंप्रेसिव लुक को देखने के बाद हम सब इस फिल्म को लेकर और भी ज्यादा बेताब हुए. पर कुछ दिन पहले जब कंगना रणावत ने अपनी फिल्म मेंटल है क्या की रिलीस डेट बदल दी, तो ये फिल्म स्थीधे Ritik के फिल्म के साथ ख्लैश होने वाली थी, जिसके चलते Ritik ने मेकर्स से अपनी फिल्म की डेट बदलने का सुझा दिया. अब ये सुनकर उनके सभी फैन्स काफी अपसेट हुए. और इनी फैन्स को खुश करने के लिए सूपर थाटी के मेकर्स ने अनवेल किया है अपनी फिल्म का ट्रेलर. माई माई, इस ट्रेलर में रितिक ने आनंद कुमार के खरदार को इतनी कन्विक्शन से निभाया है कि यकीन ही नहीं हो रहा. और ट्रेलर में उनके हर माईलस्टोन और उनकी स्ट्रगल की पहली जलक देखने के बाद हम सब इस फिल्म को देखने के लिए काफी बेताब हैं. और आप?